इस पाउडर का उपयोग थायराइड की समस्या में उपयोग किया जाता है। चलिए अब हम आपको बताते हैं थायराइड कितने प्रकार का होता है। पहला जो हमारा होता है हाइपरथायरॉयडिज्म और दूसरा होता है हाइपरथायरॉयडिज्म। इसे आमतौर पर सभी लोग जानते हैं, मोटा करने वाला थायराइड और पतला करने वाला थायराइड। और इस मेडिसिन का उपयोग किस प्रकार की दिक्कत, मरीज को क्या तकलीफ रहती है, क्या दिक्कत रहता है, या फिर मरीज को कौन सा रोग रहता है, या फिर डॉक्टर के द्वारा मरीज को किन किन रोगों में यानी मरीज को क्या दिक्कत क्या समस्या रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन दिया जाता है। इस मेडिसिन का डोज क्या होता है, इस मेडिसिन का साइड इफेक्ट क्या होता है, ये मेडिसिन लेना कैसे होता है, एक दिन में इसे कितना टैबलेट लेना होता है, कितनी एज से कितनी एज के अकॉर्डिंग इस दवा का डोज डॉक्टर के द्वारा निर्धारित करके दिया जाता है, इसके बारे में हम आपको पूरा डिटेल से हिंदी में को इस वीडियो में हम पूरा डिटेल से बताएंगे।
टैबलेट या फिर पाउडर की मात्रा में कितना लेना होता है। आप
थायराइड जो होता है ये एक प्रकार से तितली के आकार के जैसा एक ग्रंथि होता है। ये समस्या गर्दन में श्वास नली के सामने ये समस्या होता है। जब ये समस्या होता है तो आपका गर्दन में सूजन की समस्या आ जाता है, यानी गर्दन के पास में स्वेलिंग की समस्या हो जाता है। ये हार्मोन को रिलीज करने का काम करता है। टी थ्री और टी फोर नामक हार्मोन को रिलीज करता है। ये जो हार्मोन होते हैं ये हमारे मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट करने का काम करते हैं। और जैसे कि अगर ये जो थायराइड का हार्मोन है अगर ये गड़बड़ हो जाए तो हमारे बॉडी में यानी हमारे शरीर में तमाम दिक्कत, तमाम बीमारियां, तमाम स-, तमाम प्रकार की जो समस्याएं हैं वो होने लगती हैं। जैसे कि अगर किसी को हाइपोथायरॉयडिज्म की समस्या होता है तो उसमें क्या होता है कि हाइपोथायरॉयडिज्म वो कंडीशन होता है जिसमें हमारा थायराइड ग्लैंड बहुत कम हार्मोन बनाता है। इसके कारण क्या-क्या समस्या होता है चलिए जान लेते हैं। जैसे कि आपका जब वजन बढ़ जाएगा तो आपको थकान की समस्या होने लगेगी और आपको घबराहट के भी जैसा कभी-कभी महसूस होने लगेगा, आपको सुस्ती जैसा महसूस होने लगेगा। और जैसे कि अगर आप कोई काम करेंगे या फिर कोई कहीं जाएंगे या फिर कहीं जा रहे हैं तो अगर रास्ते में आपको रुक रुक के जाना पड़ेगा, आपकी बॉडी एकदम वीकनेस के जैसा महसूस होने लगेगा, आपके बॉडी में एकदम थकावट के जैसा होने लगेगा। आपका जो दिल का धड़कन है वो स्लो हो सकता है, आपके नाखूनों का पतला होना ये भी एक प्रकार से इस समस्या में आता है। और जैसे कि आपके जोड़ों जोड़ों में दर्द रहेगा, मांसपेशियों में अकड़न की समस्या रहेगी। जब आपको एक प्रकार से कहीं जा रहे होंगे तो आपके गांठों में काफ़ी ज़्यादा दर्द रहेगी, आपको उठने में बैठने में आपके पैरों के पंजों में, पैरों के पंजों के एक तरीके से जो गांठ होता है उसमें काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या रहेगा। आपका जो कोलेस्ट्रॉल का लेवल है ये भी बढ़ सकता है और आपका जो ब्लड प्रेशर है ये भी इंक्रीज हो सकता है।
और
इस समस्या में क्या होगा, आपके बाल भी बहुत ज़्यादा झड़ने की समस्या, आ जाएगा और आपको कभी-कभी ठंडक के जैसा महसूस होने लगेगा। और कभी-कभी आपको क्या देखने को मिलेगा, जो आपकी त्वचा है यानी जो आपका स्किन है, इसमें एक प्रकार से सूखापन आने की समस्या हो जाएगा और आपके स्किन पर खुजली के जैसा होना वाली समस्याएँ होने लगेंगी, यानी आपके स्किन पर खुजली के जैसा महसूस होने लगेगा इस समस्या में। और जैसे कि आपके आँखों के नीचे या फिर आँखों में सूजन की समस्या हो जाना, आपको बार-बार भूलने के जैसा समस्या हो जाना, आप बार-बार भूलने लगेंगी, आपको कंफ्यूजिंग की समस्या रहेंगी, आप कोई किसी से बात करेंगे या फिर आपको किसी बात को लेकर हमेशा अपने दिमाग में कंफ्यूजिंग सा रहेगा या आप कंफ्यूज रहेंगे, तो ये भी समस्या हो सकता है। इस प्रकार की समस्या हाइपोथायरॉयडिज्म में हो सकता है। और दूसरा जो होता है हाइपरथायरॉयडिज्म की, चलिए अब हम आपको बताते हैं हाइपरथायरॉयडिज्म की क्या-क्या समस्याएँ होती हैं। हाइपरथायरॉयडिज्म वो कंडीशन होता है जिसमें हमारा थायराइड ग्लैंड बहुत ज़्यादा हार्मोन रिलीज करने लगता है। इस समस्या के कारण क्या-क्या होता है, जैसे कि जो आपका दिल का धड़कन है, यानी जो आपके दिल का धड़कन है ये भी बढ़ सकता है। और जैसे कि इस समस्या में आपको एक चीज़ और देखने को मिलेगा, आपको भूख तो बहुत ज़्यादा लगी, यानी आप खाना भी बहुत ज़्यादा खाएंगे, लेकिन अगर आपका जो वज़न है ना वो घटता रहता है, यानी आपका वज़न बढ़ेगा नहीं, घटता रहता है, ये भी आपको देखने को मिले, मिलेगा या मिलता होगा। और जैसे कि जो आपके बाल हैं सिर के, वो काफ़ी ज़्यादा झड़ने लगते हैं, आपको नींद नहीं आती है प्रॉपर, आपको एकदम अजीब अजीब सा चिड़चिड़ापन के जैसा महसूस होने लगता है, घबराहट के जैसा महसूस होने लगता है और आपको नींद नहीं आएगा और आपको एकदम घबराहट के जैसा महसूस होगा, चिड़ चिड़चिड़ापन के जैसा महसूस हो-, होगा। अगर आप किसी से बात करेंगे तो आपको एकदम चिड़चिड़ापन के जैसा हो जाए, छोटी-छोटी बात पे आप गुस्सा हो जाएंगे, तो ये सारी समस्याएं होती हैं। और आपको अधिक पसीना आने की भी समस्या रहती है। इस प्रकार की समस्या हाइपरथायरॉयडिज्म में हो सकता है। इन दोनों समस्याओं में ये मेडिसिन काफ़ी अच्छा काम करता है। ये मेडिसिन डॉक्टर के द्वारा इन प्रकार की समस्या या हमने आपको जो दिक्कत, जो परेशानी बताया है, इन सारी समस्याओं को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन काफ़ी ज़्यादा मरीज को प्रेस्क्राइब किया जाता है। जब किसी को थायराइड की समस्या रहती है और वो एक प्रकार से बहुत ज़्यादा ये समस्या बढ़ जाती है, तब इस समस्या को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन काफ़ी ज़्यादा प्रेस्क्राइब किया जाता है, जिससे मरीज को अगर जो थायराइड की समस्या रहता है वो जल्द से जल्द ठीक हो जाता है, यानी जड़ से ठीक होने का काम ये मेडिसिन करता है। और जैसे कि जो थायराइड की समस्या होता है, थायराइड की समस्या महिलाओं में ज़्यादा देखा जाता है, पुरुषों में कम और महिलाओं में थायराइड की समस्या ज़्यादा होता है। चलिए अब हम आपको इस मेडिसिन के डोज के बारे में बताते हैं। इस मेडिसिन का डोज क्या होता है। जैसे कि जो मेडिसिन का डोज होता है यह डॉक्टर के द्वारा मरीज की दिक्कत और उसकी समस्या और उसकी एज और उसके बॉडी वेट को देखते हुए डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के अनुसार इस मेडिसिन का डोज निर्धारित करके खाने के लिए बताते हैं। लेकिन जो एडल्ट में इस दवा का डोज होता है, वो एक गोली सुबह या फिर एक गोली शाम को डॉक्टर के द्वारा लेने के लिए बताया जाता है। चलिए अब हम आप
एडल्ट में इस पाउडर का जो डोज होता है, एक चम्मच सुबह, एक चम्मच शाम को, या फिर दिन में तीन बार भी डॉक्टर के द्वारा ये जो पाउडर है इसे लेने के लिए डॉक्टर के द्वारा बताया जाता है। डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के अनुसार इस दवा का डोज निर्धारित करके लेने के लिए, यानी इस पाउडर का जो डोज है निर्धारित करके लेने के लिए बताते हैं। चलिए अब हम आपको इस पाउडर के साइड इफेक्ट के बारे में बताते हैं। इस पाउडर का क्या क्या साइड इफेक्ट देखा गया है। जैसे कि अगर आप ये पाउडर ओवरडोज की मात्रा में लेंगे तो आपको नोजिया की समस्या हो सकती है, वोमिटिंग के जैसा महसूस हो सकता है, आपके सिर में दर्द हो सकता है, आपका पेट खराब हो सकता है। इसके सिवा आपको और भी समस्या हो सकती है। इसके सिवा यदि आपको और कोई दिक्कत और कोई समस्या है तो एक बार अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट के पास आप जाएं, आप अपनी दिक्कत परेशानी बताएं, उसके बाद में कोई भी दवा लें। कभी भी आप कोई भी मेडिसिन, कोई भी दवा खुद से उपयोग ना करें।